बेमौसम बारिश ने एक बार फिर अन्नदाताओं की समृद्धि पर पानी फेर दिया है। 19 मार्च की शाम से लगातार बारिश और ओला पड़ने से गेहूँ, सरसों, आलू मटर समेत सभी फ़सलों को भारी नुकसान पहुँचा है। 20 तारीख की सुबह किसानों के लिए बेहद चिंता में डूबी रही। इसका मुख्य कारण यह है कि मानसून के मौसम में बारिश लगभग न के बराबर होने से फ़सल चक्र पहले से ही अव्यवस्थित हो गई थी। ऐसे में जब गेहूँ और सरसों जैसी प्रमुख फ़सलें अपने खेतों में पककर तैयार हो गई थी, उस समय इस बारिश और ओले ने किसानों को भारी चोट पहुँचाने का काम किया है। जिला कृषि अधिकारी सुभाष मौर्य ने News 18 से खास बातचीत में बताया कि यह बारिश लगभग सभी फ़सलों के लिए नुकसानदायक है। निश्चित तौर पर अन्नदाताओं को भारी नुकसान हुआ है। हम फ़सलों की सर्वे कराने की ओर अग्रसर हैं। अनुमान है कि 18 से 20 फ़ीसद फ़सलों को नुकसान पहुँचा है। इससे प्रयागराज की उत्पादकता निश्चित तौर पर प्रभावित होगी। शाम तक पूरी रिपोर्ट हमें प्राप्त हो जाएगी। जिला कृषि अधिकारी ने आगे बताया कि हमारी टीम ज़िले के विभिन्न इलाकों में सर्वे कार्य प्रारंभ कर दिया है। जिन किसानों ने फ़सलों का बीमा कराया है, उन्हें बीमा कंपनियाँ इसका मुआवजा देगी। वहीं प्रदेश सरकार की ओर से भी सर्वे का काम प्रगति पर है। सरकार के आदेश अनुसार जो भी क्षतिपूर्ति का निर्णय होगा, हम उसे धरातल पर तेज़ी से अग्रसर कराने की ओर प्रयासरत रहेंगे। प्रयागराज के रहने वाले शिक्षक और कृषक संजय तिवारी ने बताया कि उनके गाँव तारडी में कई एकड़ गेहूँ की फ़सलों पर इस बारिश का बुरा प्रभाव पड़ा है। वहीं कई खेतों पर अभी पकी हुई सरसों खड़ी हुई है। यह भी कहना ठीक होगा कि लगभग 30 फ़ीसद आलू की खुदाई इस ज़िले में होना भी बाकी है। इस प्राकृतिक आपदा ने किसानों के जनजीवन को अस्त व्यस्त कर दिया है। कई ऐसे छोटे किसान हैं जो कर्ज लेकर कृषि का कार्य करते हैं।
इस वक्त हमारे साथ हैं शिक्षक संजय तिवारी जी और वो एक कृषक भी हैं। तो हम उनसे जानेंगे कि अभी जो कल अतिवर्षा हुई है और कई क्षेत्रों में ओले गिरे हुए हैं, तो उनके क्या विचार हैं इस पर, वो क्या कहना चाहेंगे? संजय जी।
ये हम आपको बताना चाहेंगे भाई साहब कि ये जो वर्षा हुई और जो ओले गिरे हैं, इससे हमारी काफ़ी फ़सलें नुकसान हुई हैं।
जी।
गेहूँ की फ़सल नुकसान हुई है और सरसों की फ़सल जो है आधी कटी हुई आधी खड़ी हुई हैं, जो कि एकदम पूर्ण रूप से भीग गई हैं। और काफ़ी मात्रा में कल की जो बरसात हुई और काफ़ी मात्रा में बड़े बड़े ओले गिरे हैं, और इससे मतलब गेहूं की फसल नुकसान, सरसों का प्लस आलू, दो बीघे आलू है उसकी खुदाई नहीं हो पा रही है, आलू एकदम पानी से भीगा हुआ है।
जी। जी।
मतलब इस प्रकृति की देन से काफ़ी नुकसान हो रहे हैं।
जी।
और क्षेत्र में भी काफ़ी लोगों से संपर्क किया गया, काफ़ी लोगों ने बताया कि भाई इसमें बहुत नुकसान हो रहा है, अत्यधिक नुकसान हुआ है हम लोगों का।
जी।
तो आपके माध्यम से ये चाहेंगे कि सरकार से गुजारिश करेंगे कि अधिक समय जो है कम समय में और जो भी कृषि कर्मचारी विभाग के हैं उनसे सर्वे कराकर किसानों को उचित मुआवजा दिलाने का प्रयास किया जाए।
जी। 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 जी।
और काफ़ी अब अगर आप बीच में चलेंगे, समय नहीं है, थोड़ा कहीं जाना है, नहीं तो आप बीच में चलेंगे सैकड़ों बीघे की नुकसान, काफ़ी किसानों का नुकसान हुआ है।
जी। जी। जी।
कुछ बेचारे ऐसे किसान हैं जो घर पे बैठ के रो रहे हैं।
जी जी। जी जी जी।
हाँ, तो मतलब जी हाँ, आज इनको जीवन पार्जन में दिक्कतें हो रही हैं, किसी से लेकर ऋण ब्याज करके अपना थोड़ा बहुत काम किए हैं, उनका काफ़ी नुकसान हुआ है।
जीविकोपार्जन में जिनको चलाने में स्थिति। जी जी। जी।
तो पुनः एक बार गुजारिश ये रहेगा कि आपके माध्यम से कि अत्यधिक जल्द से जल्द सर्वे कराकर जो भी किसान बेचारे प्रताड़ित हैं उनको मुआवजा दिलाया जाए, यही सरकार से हमारी गुजारिश है।
जी। जी जी। जी जी। जी।